Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। नन्ही बानी जब सोती है तो वो और भी बहुत कुछ करती है, जैसे कि उड़ना और जादुई नगरियों की सैर करना। आप भी उसके साथ अनोखी सैर पर निकल जाइए ना। सुनते हैं कहानी बानी। कहानी जरा ध्यान से सुनिएगा। कहानी के अंत में मैं आप बच्चों से कहानी के बारे में ही एक सवाल पूछूंगी और उसका उत्तर आप मुझे ईमेल कर दीजिए। Original story Bani by Pratham Books, written by Herminder Ohri, चित्रांकन Taposhi Ghoshal, हिंदी में अनुवाद Ritu Singh. कहानी सुना रही है Asawari Doshi. मिलते हैं बानी से। ये है बानी, छोटी सी प्यारी सी लड़की। वो घर है ना हरे दरवाजे वाला, उसमें रहती है। बानी स्कूल जाती है। उसके स्कूल की खिड़कियां चमकते पीले रंग की है और दरवाजे लाल। बानी को अपना स्कूल बहुत पसंद है। वहां उसके बहुत सारे मित्र हैं। उनके साथ वो पढ़ती है, नाचती, गाती और खेलती भी है। एक रात बानी बहुत थक गई थी। जैसे ही आंखें बंद की, उसे लगा वो तैर रही है। घर के बाहर दूर पहाड़ से नीचे घने पेड़ों के बीच। उठो बानी उठो। बानी चौंक कर उठ गई। उसने देखा कि उसके सामने कई अनजान बच्चे खड़े थे। अजीब से चेहरे थे उनके, टोपियां पहने थे। वे बानी के इर्द गिर्द गोला बनाकर गाने लगे। स्वागतम, तुम्हारा स्वागत है, हम तो एक साल से तुम्हारा इंतजार कर रहे थे। पूरे एक साल से? बानी फुसफुसाई। हाँ, बच्चे जोर से बोले, हम जानते हैं कि तुम नींद में तैर सकती हो, शायद गा भी सकती हो, लेकिन मैं नींद में तो नहीं हूं। कहते हुए बानी ने अपने आप को जोर से चिकोटी काटी। हाय, नींद में उड़ भी सकती हो। बच्चे गाते ही रहे। उड़ कैसे, कहाँ? बानी ने पूछा।
पंखों की तरह अपनी बाहें फैलाओ, चिड़िया, बादल, किसी की भी तरह उड़ जाओ। बानी ने वैसा ही किया और अपने नए मित्रों के संग उड़ने लगी। हम्म, जंगल के ऊपर से। और जब बानी ने नीचे देखा तो बेशुमार बत्तियाँ नज़र आई। वो बच्चों के पीछे पीछे बत्तियों की ओर उड़ने लगी। देखा एक नगर है बड़े बड़े मशरूमों यानी कुकुरमुत्तों से बना हुआ। हर रंग के मशरूम थे, पीले, सफ़ेद, हरे, बैंगनी, लाल, और हर मशरूम में एक घर था। बानी उड़कर एक घर में घुस गई। साधारण सा घर था, जैसा कि घर होते हैं, लेकिन मशरूम फर्श एकदम नरम, कालीन से भी ज़्यादा नरम। कालीन पता है ना बच्चों, एकदम नरम नरम सा होता है। हम्म बच्चे कूदते दौड़ते बानी को मशरूम नगर दिखाने लगे। आओ कुछ खा ले, बच्चे एक साथ बोले। लेकिन बानी को तो केवल खेत नज़र आ रहे थे जिनमें अजीब से मशरूम उग रहे थे। ऐसे मशरूम तो मैंने पहले नहीं देखे, बानी बोली। अरे ये तो लड्डू मशरूम है। बानी ने हैरानी से देखा कि हर मशरूम के ऊपर एक लड्डू और बर्फी है, पीली, हरी, सफेद। बानी ने एक लड्डू तोड़कर मुँह में डाला। वाह, क्या स्वाद है, मजा आ गया। तभी उसे अपना नाम सुनाई दिया जैसे कोई उसे पुकार रहा हो। देखा तो किताबों जैसे मशरूम भी थे जिनके पन्ने अपने आप पलटते जा रहे थे। पन्नों पर बने चित्र ऊपर नीचे कूद रहे थे, उसे बुला रहे थे। आओ ना बानी, हमारे साथ पढ़ो। बानी उनके पास गई तो चित्रों ने उसे ढेर सारी कहानियाँ सुनाई। मशरूम से बने पापड़ खाते खाते बानी कहानियाँ सुनती गई, राजा रानियों की, परियों की, वीर सिपाहियों की। अब उसे बहुत प्यास लग रही थी। बच्चे उसे एक झरने के पास ले गए जिसमें चमकता नींबू पानी था। वाह! दूसरे में संतरे का रस, तीसरे में आम का। बानी ने सब में से थोड़ा थोड़ा पिया। कितना ठंडा और मीठा।
और ये क्या, कुछ मशरूमों में तो संगीत फूट रहा था, कितना सुरीला। बानी एक छोटे से लड़के के साथ नाचने लगी। उसने नुकीली टोपी और जूते पहने थे। क्या नाम है तुम्हारा? बानी ने पूछा। नुकीला, वो बोला। वाकई उसका चेहरा भी नुकीला था। फिर बानी एक छोटी सी लड़की के साथ नाची जिसकी टोपी और जूते दिल के आकार के बने थे, यानी कि हार्ट शेप। वो गा रही थी, मेरा नाम है दिलवाली। इसके बाद बानी सब बच्चों के साथ नाची। हम्म, अब मैं थक गई हूँ, थोड़ा आराम कर ले। नहीं नहीं, समय नहीं है, ये लो नींबू पानी पियो। बानी ने एक घूंट पिया तो कुछ आराम मिला। चलो पहाड़ों पर उड़े, बच्चे बोले। वे निकल पड़े केक, आइसक्रीम और टॉफियों के बने पहाड़ों के ऊपर से और आखिरी पहाड़ पर पहुंचे। कमाल, वो तो खिलौनों का पहाड़ था। बानी ने इतने सारे खिलौने कभी देखे ही नहीं थे। बच्चे जादुई गेंदों से खेल रहे थे जो खुद कूदती थी। छोटी छोटी गाड़ियां उनके पास आकर बिठाकर सैर करवा रही थी। जादू के ब्लॉक थे जो चिल्ला रहे थे, आओ खेलो, हमें बनाओ। बानी को तो बहुत मजा आ रहा था। अब घर जाने का समय हो गया था। वे सब जंगल के ऊपर से उड़ते हुए बानी के घर पहुंचे। अच्छा बानी, अलविदा, हम चलते हैं, फिर आना। और बच्चे वापस मशरूम नगर लौट गए। बानी अपने बिस्तर में घुसकर गहरी नींद में सो गई। सुबह उठी तो लगा, हाँ, कितना सुंदर सुहाना सपना था। तभी उसने अपनी मुट्ठी खोली और देखा। क्या देखा आप बता सकते हैं? क्यों ना आप भी अपनी छोटी सी कहानी बनाएं बानी के बारे में। और ये कहानी आप मुझे ईमेल कर दीजिए ना। अब है बारी सवाल की, जो है इस कहानी के बारे में। सवाल है, बानी के स्कूल के दरवाजे और खिड़कियां कौन से रंग की है? हम्म, जवाब पता है ना? आप इसका जवाब भी मुझे ईमेल कर दीजिए। मेरा ईमेल आईडी है contact.booksthatspeak@gmail.com। तो चलिए मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, धन्यवाद।